तो आप सब ने कभी ना कभी माला माल वेकली फिल्म तो देखी ही होगी जहाँ पर जो पूरी फिल्म है वो पैसों के इर्दगिर्द घुमती है रहती है और यहाँ पर आपको इस फिल्म में भी कुछ वैसा है देखने को मिलता है तो ऐसे मैं सबसे बड़ा सवाल यह कि क्या यह फिल्म आपको देखना भी चाहिए या फिर नहीं तो दोस्तों आप सुका स्वागत है आज हम रिव्यू करेंगे फिल्म मिस्टर मनी यह 2013 की तेलगू कॉमेड़ी ड्रामा फिल्म है डिरेक्टेड बाई कांधी रांचंदर रेडडी तो बात करते हैं कि हमको इस फिल्म वह आखिर मिलेगा किसको किसकी किसमद सिमकेगी या कुछ लोगों की किसमद नहीं चमकने वाली एकुछ किसम के किसमत बन जाएगी या फिर वह फॉकटिया ही होड़ाएंगे तो कुछ यह हमको इस फिल्म देखने को मिलता है जो कि वाकाई में बहुत इंट्रेस्टिंग बहुत ही मज़ेदार तरीके से हमें इस फिल्म में दिखाया भी गया है लेकिन अगर इस फिल्म के कुछ कमी हो कि अगर मैं बात करो तो वह यह है कि इस फिल्म में कौमेडी तो आपको बहुत ही जबरदस देखने को मिलती है लेकिन उस कौमेडी को देखकर हमें हसी नहीं आत हमें सुनने को मिलता हैं फिल्म देखने के दौरान उसको देखकर मज़ा नहीं आता है रहषिक नहीं आती से कुछ एक कमी है इस फिल्म की इसके अलावा अगर मैं बात करूं इस फिल्म में हम जो पर देखने को मिलता है जो फिल्म का स्क्रीन somewhat है वह इतना भी ज़िए 18 मिनिट कुछ इतनी ही लंबी ये फिल्म है जिस वज़े से फिल्म की काफे सारे कमिया होने के बावजूद भी ये फिल्म आपको बोर नहीं करेगी आपको फिल्म देखते समय फिल्म नहीं बोर करेगी नहीं फिल्म आपको स्लो लेगी तो ये प्लस पॉइंट है इस फिल्म क इसके अलावा अगर मैं इस फिल्म के बारे में अगर सीधे सीधे देखा हूँ तो ये ठिक ठाक सी हलकी फुलकी comedy drama film है अगर आपके पास कोई option नहीं है और अगर आप काफी वक्त से एक comedy drama film देखना चाहते थे और अगर आपके पास बिल्कुल भी कोई option नहीं है और अगर आपको एक comedy drama film देखना ही है तब आप इस film को देख सकते हो वरना मैं आपको यही कहूंगा कि इस film को आपको देखने की कोई जरूरत नहीं है क्योंकि आपको इस film में कुछ इतना धमाकेदार कुछ इतना बढ़िया या फिर कुछ इतना खास entertaining वाला जो एक comedy drama film होना जाहिए वैसा आपको इस film में देखने को नहीं मिलता है जिस वज़े से यह film थोड़ा बहुत तो डिसपॉइंट करती है और जैसा कि मैं आपको बताए कि इस film के लेंधी इस film की जान है जो कि बहुत जादा कम है जिस वज़े से अगर आप चाहो एक अच्छी खासी comedy drama film दे तो आप इस film को देख सकते हो वरना अपको इस film को देखने की ज़रूद नहीं है जैसा के मैं आपको बताया इस film को आप आसानी से स्किप कर सकते हो जैसा कि मैंने शुरुआत में माला माल विकली film का जिक्र किया था अगर हम इन दोनÓं फिल्मों का compare करें क्या क्यूंकि compare करन इतनी भी जादा कुछ खास फिल्म ये है नहीं हलागि फिल्म की लेंद की वज़े से ये फिल्म एक बार देखने लाइक फिल्म बन जाती है वो भी तब जब आपके पास कोई भी उप्षिन ना बचे वरना मैं आपको यही कहूँगा आपक talk स्क्रेख फिल्म को तो देख सकते हो और जहां तक बातर आप दो बेंडरी के अपने दोस्ष्ट को यह किजिए कोई सवाल है तो एक चैनल को पने बिलकुल ही मत भूलेगा तो बस वास्त व dela क возмरी के सबस्द Con in